हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आप सभी प्रशिक्षुओं का आपके अपने यूट्यूब चैनल online shikshan पर स्वागत है। दोस्तों, ये deled 3rd semester की lesson plan file है जो मैं आपको बनवाने जा रही हूँ। इसमें टोटल 20 lesson plan मैं आपको प्रोवाइड करने वाली हूँ, जिनमें से हम 16 lesson plan कंप्लीट कर चुके हैं। तो यदि आपकी इससे पहली वीडियोस मिस हुई है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के चैनल की सर्च कर सकते हैं पाठ योजना, तृतीय सेमेस्टर पाठ योजना, तो आपको सभी lesson plan एक ही जगह पर मिल जाएंगे। या फिर मैं आपको प्लेलिस्ट का लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगी, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम शुरू करेंगे पाठ योजना नंबर 17 व 18, और इसी तरीके से आपको अपनी इंटर्नशिप फाइल बनानी होगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आशा करूंगी यदि आपको lesson plan पसंद आएगा तो आप लोग लाइक ज़रूर करेंगे। चलिए अब शुरू करें। सात सत्रहवीं पाठ योजना आपने अपने कंटेंट में, पाठ्यक्रम में हेडिंग डाल ली है, जहां पर हम हर एक दिन अपना थोड़ा सा डाटा लिखते हैं कि कौन से नंबर का lesson plan है, किस सब्जेक्ट का है और विषय क्या होगा, ठीक है, यानी प्रकरण क्या होगा, वो भी हम यहाँ पर नोट करते हैं कंटेंट वाले पेज पर सबसे पहले। तो लिखिए, सत्रहवीं पाठ योजना सामाजिक अध्ययन विषय की होगी और गुरु गोविंद सिंह प्रकरण होगा, ठीक है। उसके बाद अट्ठारहवीं जो पाठ योजना हम बनाने वाले हैं वो सामाजिक अध्ययन की ही होगी और संविधान आपका इसका प्रकरण रहने वाला है। तो अब चलते हैं सीधा पाठ योजना पर। तो यहाँ पर सत्रहवीं पाठ योजना आपकी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर बिल्कुल शो हो रही है। सबसे पहले हेडिंग लगा लीजिए पाठ योजना नंबर 17। उसके बाद वही कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो आप प्रत्येक पाठ योजना में लिखते हैं, जैसे छात्र अध्यापक का नाम, विद्यालय का नाम, कक्षा, विषय, दिनांक, इन सभी जानकारियों को आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आप प्रकरण हेडिंग लगाएंगे और प्रकरण में लिखेंगे गुरु गोविंद सिंह जी। इस चैप्टर के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो सामान्य उद्देश्य पहले निर्धारित कर लेते हैं, क्या-क्या हमारे सामान्य उद्देश्य होने वाले हैं इस चैप्टर को पढ़ाने के। तो वह हो गए छात्रों में इतिहास विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों को अतीत के तथ्यों की जानकारी देना, छात्रों को महापुरुषों के बारे में बताना। उसके बाद जो हमारा विशिष्ट एम होगा, उद्देश्य होगा, उसकी अगर बात करें तो छात्रों को गुरु गोविंद सिंह के बारे में जानकारी देना, ये हमारा स्पेसिफिक एम है। आगे बात करें पूर्व ज्ञान के बारे में, तो देखते हैं बच्चे पहले से कितना जानते हैं, तो वहाँ हम पूर्व ज्ञान का आप कह सकते हैं हेडिंग लगाएंगे और देखेंगे कि छात्रों ने महापुरुषों के बारे में पहले से भी सुन रखा है तथा वे सिख धर्म के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं। सहायक सामग्री का प्रयोग आप लोग करेंगे। हेडिंग लगा लीजिए, कक्षा उपयोगी समाज शिक्षण सामग्री सहायक शिक्षा, कक्षा उपयोगी सहायक शिक्षण सामग्री और गुरु गोविंद सिंह जी का चित्र आपके पास होना चाहिए सहायक सामग्री के रूप में। अब बात करें प्रस्तावना की, तो अपने पेज को हमेशा की तरह दो कॉलम्स में डिवाइड करेंगे, छः छः लाइन का, जिसमें पहला होगा छात्र अध्यापक क्रिया और दूसरा छात्र क्रिया। इसमें आपको कुछ प्रश्न पूछने हैं और आखिर में बालक को एक ऐसे प्रश्न पर लाकर छोड़ना है जहां उसे समस्या उत्पन्न होगी, उसके बाद फिर क्लास को शुरू करना है। पहला प्रश्न आप पूछेंगे, होली किस धर्म के लोग मनाते हैं? तो बच्चे जवाब देंगे हिंदू धर्म के लोग। पगड़ी व दाढ़ी किस धर्म के लोग रखते हैं? तो बच्चे जवाब देंगे सिख। लोहड़ी किस धर्म के लोग मनाते हैं? तो सिख धर्म के। सिख धर्म की स्थापना किसने की? यहाँ बच्चे अटक जाएंगे, वो नहीं जानते कि किसने धर्म की स्थापना की। तो फिर इसी के साथ आपको अपना उद्देश्य कथन कहना होगा कि छात्रों, आज हम गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में अध्ययन करेंगे। उद्देश्य कथन आपका हो गया। देन प्रस्तुतिकरण करेंगे आप चैप्टर का, जिसमें आप लोग जहाँ से चैप्टर शुरू होता है वहाँ से शुरू करके और बीच में डैश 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 यानी लोप चिन्ह लगा करके और बाद की एक लाइन वहाँ पर लिख देंगे। पूरा चैप्टर लिखने की आपको यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो प्रथम यहाँ पर आपको लिखना है गुरु गोविंद सिंह और लोप चिन्ह, उसके बाद गुरु बन गए। आपको फिर बोध प्रश्न करने हैं बच्चों से, जिनमें पहला प्रश्न होगा गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो बताएंगे पटना में। दूसरा प्रश्न था उन्होंने शिक्षा कहाँ पाई थी? आनंदपुर में। गुरु पद किस अवस्था में ग्रहण किया था उन्होंने? तो 10 वर्ष की उम्र में उन्होंने गुरु पद ग्रहण किया था। ये बच्चे जब आप चैप्टर पढ़ाएंगे उसी में से आंसर इनके निकाल लेंगे। अब यहाँ पर द्वितीय अन्विति यानी इसका दूसरा पैराग्राफ जो है इस चैप्टर का वो आपको लिखना है। गोविंद राय ने और लोप चिन्ह, उसके बाद गुरु माना। इसके भी आपको बोधात्मक प्रश्न पूछने होंगे, बोध प्रश्न पूछने होंगे, जैसे गुरु गोविंद सिंह सिखों के कौन से नंबर के गुरु थे? तो यहाँ पर इसका जवाब होगा दसवें।
पंच प्यारे कौन थे? तो ये प्यारे शिष्य थे इनके। और सिखों का प्रमुख ग्रंथ कौन सा होता है? यहाँ फिर से बच्चे अटक जाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा उनके लिए। तो फिर आपको श्यामपट्ट कार्य देना है कि गुरु गोविंद सिंह सिखों के कौन से गुरु थे और पंच प्यारे कौन थे। जो प्रश्न हमने यहाँ पर लिखे वही हमने श्यामपट्ट पर उतार दिए। देन आपने निरीक्षण कार्य करना है। छात्र अध्यापक घूम घूम कर कक्षा में निरीक्षण करेंगे और जहाँ जहाँ बच्चा किसी प्रश्न में अटकता है उसके बारे में उसका आंसर भी करेंगे। आगे आपको हेडिंग लगानी है पुनरावर्ती प्रश्न, जिनमें पहला है गुरु जी के बचपन का क्या नाम था। दूसरा होगा इन्होंने अपने शिष्यों को क्या नाम दिया। तीसरा था सिख धर्म की पहचान क्या है या सिखों की पहचान क्या है। निम्न के बारे में लिखे, ये आप क्लास में आप इसको रिपीट करवा सकते हैं, जैसे गुरु ग्रंथ साहिब के बारे में या पंच प्यारे के बारे में लिखने को दे सकते हैं बच्चों को, दो दो तीन तीन लाइनें। फिर उसके बाद आपने यहाँ पर गृह कार्य देना होगा। गृह कार्य में आप दो प्रश्न बच्चे से यहाँ से कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसे गुरु गोविंद सिंह सिखों के कौन से गुरु थे और पंच प्यारे कौन थे। जो कार्य आपने श्यामपट्ट पर दिया था वही आपको एज इट इज़ गृह कार्य में देना होगा। अब दोस्तों चलते हैं हम पाठ योजना नंबर 18 की ओर। सत्रहवीं पाठ योजना lesson plan हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब बनाते हैं एटीन्थ lesson plan. हेडिंग लगा लीजिए और उसके बाद वही जो कुछ भी सामान्य जानकारी है उनको नोट कर लीजिए। छात्र अध्यापक का नाम, विद्यालय, कक्षा, दिनांक, विषय। प्रकरण होगा हमारा इस बार संविधान। सामान्य उद्देश्य क्या है हमारे संविधान का ये चैप्टर पढ़ाने के, तो पहला है छात्रों को एक सच्चा नागरिक बनाना। दूसरा होगा छात्रों में कर्तव्य के प्रति निष्ठा उत्पन्न करना। तीसरा है उनमें सामाजिकता की भावना विकसित करना। विशिष्ट उद्देश्य होंगे छात्रों को भारतीय संविधान के विषय में जानकारी देना। इतना लिखने के बाद पूर्व ज्ञान चेक करना है कि छात्र नियम कानून शासन संबंधी सामान्य सी जानकारी पहले से रखते हैं। उसके बाद सहायक सामग्री आप प्रयोग करेंगे। संविधान की पुस्तक का एक चित्र आपके पास होना चाहिए, संविधान का चित्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है, श्यामपट्ट होना चाहिए। और ये तो हो गई आपकी सहायक सामग्री। उसके बाद प्रस्तावना लिखेंगे।
एक तरफ छात्र अध्यापक क्रिया और तो दूसरी तरफ छात्र क्रिया। यहाँ हम बच्चों से कुछ प्रश्न पूछेंगे, जैसे हमारा देश कब आज़ाद हुआ था, तो 15 अगस्त 1947 जवाब देंगे बच्चे। हमारे देश का शासन कौन चलाता है, तो सरकार चलाती है। शासन किस आधार पर चलता है, यहाँ बच्चे गोलमोल हो जाएंगे, उनको नहीं पता किस आधार पर शासन चलाया जाता है, तो ये उनके लिए समस्यात्मक प्रश्न है। इसके बाद आपको उद्देश्य कथन बोलना है कि बच्चों आज हम लिखित संविधान के बारे में पढ़ेंगे। देन आपको प्रस्तुति करना, प्रस्तुतिकरण करना है संविधान विषय चैप्टर का कि छात्रों हम देखते हैं, फिर उसके बाद लोप चिन्ह लगा करके दिए गए थे, क्योंकि पूरा चैप्टर आपको लिखने की ज़रूरत यहाँ नहीं है। उसके बाद आपने बोध प्रश्न बच्चों से करने हैं, जैसे पहला होगा हमारा देश कब आज़ाद हुआ, कानून बनाने के लिए बनी सभा का क्या नाम था, इसके अध्यक्ष कौन-कौन थे, इसमें नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार दिए गए होते हैं, ठीक है, यानी संविधान में। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करने हैं और फिर आ जाना है आपको यहाँ पर, अ, श्यामपट्ट कार्य पर। श्यामपट्ट कार्य में कुछ प्रश्न आप देंगे, हमारा देश कब आज़ाद हुआ, संविधान बनाने में कितना समय लगा। तो अपने श्यामपट्ट कार्य देने के लिए एक चार्ट पेपर का आप ब्लैक चार्ट पेपर का यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर, और वाइट पेन से उस पर लिख सकते हैं। देन आप पुनरावृत्ति प्रश्न देंगे, जिनमें तीन प्रश्न यहाँ पर लिखे गए हैं। उस पुस्तक को क्या कहते हैं जिसमें कानून लिखा होता है, संविधान बनाने में कितना समय लगा, हमारा देश किस प्रकार का देश है। देन आपको निरीक्षण कार्य करना है। <clears throat> छात्र अध्यापक कक्षा में घूम घूम कर निरीक्षण करेंगे। हेडिंग लगाइए गृह कार्य, सभी छात्र संविधान के विषय में मुख्य बातों को याद करके आएंगे। तो इसी के साथ आपका अट्ठारहवां lesson plan भी कंप्लीट होता है। तो आज की वीडियो में हमने 17 और 18th lesson plan complete कर लिया है। अब आगे आने वाली कल की वीडियो में हम 19 और 20 भी कंप्लीट कर लेंगे। तो आप किसी के साथ lesson plan की फ़ाइल कंप्लीट हो जाएगी, रेडी हो जाएगी। सो गाइज़, यदि आपको हेल्पफुल लगती है वीडियो तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों को ज़रूर करें। और चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।